C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय एक। Poornank. पृष्ठ एक। एक दशमलव एक। भूमिका। हम Kaksha-6 में पूर्ण संख्याओं एवं पूर्णांकों के बारे में अध्ययन कर चुके हैं। हम जानते हैं कि Poornank संख्याओं का एक बड़ा संग्रह होता है जिसमें पूर्ण संख्याएं एवं ऋणात्मक संख्याएं सम्मिलित होती हैं। आपने पूर्णांकों एवं पूर्ण संख्याओं में और क्या अंतर पाया है? इस अध्याय में हम पूर्णांकों, उनके गुणों एवं संक्रियाओं के बारे में और अधिक अध्ययन करेंगे। सर्वप्रथम हम पिछली कक्षा में पूर्णांकों से संबंधित किए गए कार्य की समीक्षा करेंगे एवं उसे दोहराएंगे। एक दशमलव दो पुनरावलोकन। हम जानते हैं कि पूर्णांकों को Sankhya रेखा पर कैसे निरूपित किया जाता है। दी गई Sankhya रेखा पर कुछ पूर्णांकों को अंकित किया गया है। माइनस छः, माइनस पाँच, माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। क्या आप इन अंकित पूर्णांकों को आरोही क्रम में लिख सकते हैं? इन संख्याओं का आरोही क्रम माइनस पाँच, माइनस एक, तीन है। हमने माइनस पाँच को सबसे छोटी Sankhya के रूप में क्यों चुना? निम्नलिखित Sankhya रेखा पर पूर्णांकों के साथ कुछ बिंदु अंकित किए गए हैं। इन पूर्णांकों को अवरोही क्रम में लिखिए। यहाँ एक Sankhya रेखा दी गई है जिस पर कुछ संख्याएं अंकित हैं। माइनस सोलह, माइनस नौ, माइनस चार, शून्य, तीन, आठ, चौदह है। पृष्ठ दो। प्रयास कीजिए। इन पूर्णांकों का अवरोही क्रम चौदह, आठ, तीन इत्यादि है। उपर्युक्त Sankhya रेखा पर केवल कुछ Poornank लिखे गए हैं। प्रत्येक बिंदु पर उचित Sankhya लिखिए। एक, पूर्णांकों को निरूपित करने वाली एक Sankhya रेखा दी हुई है। यहाँ अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर ए से ओ तक इस Sankhya रेखा पर दिए गए हैं। माइनस तीन एवं माइनस दो को क्रमशः ई और एफ से अंकित किया गया है। B, D, H, J, M एवं ओ द्वारा कौन से Poornank अंकित किए जाएंगे? दो, पूर्णांकों सात, माइनस पाँच, चार, शून्य एवं माइनस चार को आरोही क्रम में क्रमबद्ध कीजिए और अपने उत्तर की जांच करने के लिए इन्हें एक Sankhya रेखा पर अंकित कीजिए।
हम अपनी पिछली कक्षा में Poornankon ke Yog एवं व्यवकलन का अध्ययन कर चुके हैं। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। किसी Sankhya रेखा पर जब हम एक एक धनात्मक Poornank को जोड़ते हैं तो दाईं ओर चलते हैं। दो, एक ऋणात्मक Poornank को जोड़ते हैं तो बाईं ओर चलते हैं। तीन, एक धनात्मक Poornank को घटाते हैं तो बाईं ओर चलते हैं। चार, एक ऋणात्मक Poornank को घटाते हैं तो दाईं ओर चलते हैं। बताइए कि निम्नलिखित कथन सही हैं अथवा गलत। जो कथन गलत हैं उनको सही कीजिए। एक, जब दो धनात्मक पूर्णांकों को जोड़ा जाता है तो हमें एक धनात्मक Poornank प्राप्त होता है। दो, जब दो ऋणात्मक पूर्णांकों को जोड़ा जाता है तो हमें एक धनात्मक Poornank प्राप्त होता है। तीन, जब एक धनात्मक Poornank और एक ऋणात्मक Poornank को जोड़ा जाता है तो हमें हमेशा एक ऋणात्मक Poornank प्राप्त होता है। चार, Poornank आठ का योज्य प्रतिलोम माइनस आठ है एवं Poornank माइनस आठ का योज्य प्रतिलोम आठ है। पाँच, व्यवकलन के लिए जिस Poornank को घटाया जाना है उसके योज्य प्रतिलोम को दूसरे Poornank में जोड़ देते हैं। छह, माइनस दस जमा तीन बराबर दस घटा तीन। सात, आठ जमा माइनस सात घटा माइनस चार बराबर नहीं है आठ जमा सात घटा चार के। अपने उत्तरों की तुलना निम्नलिखित उत्तरों के साथ कीजिए। एक, सही है। उदाहरणतः ए छप्पन जमा तिहत्तर बराबर एक सौ उनतीस, बी एक सौ तेरह जमा बयासी बराबर एक सौ पिचानवे इत्यादि। पृष्ठ तीन। इस कथन के समर्थन में पाँच और उदाहरण दीजिए। दो गलत, क्योंकि माइनस छह जमा माइनस सात बराबर माइनस तेरह है, जो कि धनात्मक Poornank नहीं है। सही कथन इस प्रकार है। जब दो ऋणात्मक Poornank जोड़े जाते हैं तो हम एक ऋणात्मक Poornank ही प्राप्त करते हैं। उदाहरणतः ए माइनस छप्पन जमा माइनस तिहत्तर बराबर माइनस एक सौ उनतीस, बी माइनस एक सौ तेरह जमा माइनस बयासी बराबर माइनस एक सौ पिचानवे इत्यादि। इस कथन को सत्यापित करने के लिए अपनी तरफ से पाँच और उदाहरण दीजिए। तीन गलत, क्योंकि माइनस नौ जमा सोलह बराबर सात, ये एक ऋणात्मक Poornank नहीं है। सही कथन इस प्रकार है।
जब एक धनात्मक Poornank और एक ऋणात्मक Poornank को जोड़ा जाता है तो हम उनका अंतर लेते हैं और बड़े Poornank का चिन्ह उस अंतर के पहले रख दिया जाता है। बड़े Poornank का निर्णय दोनों पूर्णांकों के चिन्हों की अवहेलना करते हुए लिया जाता है। उदाहरणतः ए माइनस छप्पन जमा तिहत्तर बराबर सत्रह है, बी माइनस एक सौ तेरह जमा बयासी बराबर माइनस इकतीस, सी सोलह जमा माइनस तेईस बराबर माइनस सात, डी एक सौ पच्चीस जमा माइनस एक सौ एक बराबर चौबीस। इस कथन का सत्यापन करने के लिए पांच और उदाहरण बनाइए। चार। सही। योज्य प्रतिलोम के कुछ और उदाहरण निम्नलिखित हैं। Poornank योज्य प्रतिलोम दस माइनस दस माइनस दस दस, छिहत्तर माइनस छिहत्तर माइनस छिहत्तर छिहत्तर। अतः किसी Poornank ए का योज्य प्रतिलोम माइनस ए है और माइनस ए का योज्य प्रतिलोम ए है। पांच। सही। व्यवकलन योग का विपरीत होता है और इसलिए हम घटाए जाने वाले Poornank के योज्य प्रतिलोम को दूसरे Poornank में जोड़ देते हैं। उदाहरणतः ए छप्पन घटा तिहत्तर बराबर छप्पन जमा तिहत्तर का योज्य प्रतिलोम बराबर छप्पन जमा माइनस तिहत्तर बराबर माइनस सत्रह है। बी छप्पन घटा माइनस तिहत्तर बराबर छप्पन जमा माइनस तिहत्तर का योज्य प्रतिलोम बराबर छप्पन जमा तिहत्तर बराबर एक सौ उनतीस। सी माइनस उनासी घटा पैंतालीस बराबर माइनस उनासी जमा माइनस पैंतालीस बराबर माइनस एक सौ चौबीस। डी माइनस सौ घटा माइनस एक सौ बहत्तर बराबर माइनस सौ जमा एक सौ बहत्तर बराबर बहत्तर इत्यादि। इस कथन का सत्यापन करने के लिए ऐसे कम से कम पांच उदाहरण लिखिए। इस प्रकार हम पाते हैं कि किन्हीं भी दो पूर्णांकों a एवं b के लिए a घटा b बराबर a जमा b का योज्य प्रतिलोम बराबर a जमा माइनस बी और a घटा माइनस बी बराबर a जमा माइनस बी का योज्य प्रतिलोम बराबर a जमा b। छह गलत है, क्योंकि माइनस दस जमा तीन बराबर माइनस सात और दस घटा तीन बराबर सात, इसलिए माइनस दस जमा तीन दस जमा तीन के बराबर नहीं है।
पृष्ठ चार। सात गलत, क्योंकि आठ जमा माइनस सात घटा माइनस चार बराबर आठ जमा माइनस सात जमा चार बराबर एक जमा चार बराबर पाँच और आठ जमा सात घटा चार बराबर पंद्रह घटा चार बराबर ग्यारह है। इसलिए आठ जमा माइनस सात घटा माइनस चार बराबर आठ घटा सात जमा चार है। प्रयास कीजिए। अपनी पिछली कक्षा में हमने संख्याओं के साथ विभिन्न प्रकार के प्रतिरूप यानी पैटर्न ज्ञात किए हैं। क्या आप निम्नलिखित में से प्रत्येक के लिए एक पैटर्न ज्ञात कर सकते हैं? यदि हाँ, तो इनको पूरा कीजिए। ए सात तीन माइनस एक माइनस पाँच dash dash dash. B minus दो माइनस चार माइनस छः माइनस आठ डैश डैश डैश। सी पंद्रह दस पाँच शून्य dash dash dash. D minus ग्यारह माइनस आठ माइनस पाँच माइनस दो डैश डैश डैश। ऐसे कुछ और पैटर्न बनाइए और उन्हें पूरा करने के लिए अपने मित्रों से कहिए। प्रश्नावली एक दशमलव एक। एक, किसी विशिष्ट दिन विभिन्न स्थानों के तापमानों को डिग्री सेल्सियस में निम्नलिखित Sankhya रेखा द्वारा दर्शाया गया है। यहाँ एक Sankhya रेखा दी गई है जिस पर माइनस दस से पच्चीस तक की संख्याएँ अंकित हैं। साथ ही कुछ स्थानों के नाम भी अंकित हैं जैसे लाहौल स्पीति, श्रीनगर, शिमला, ऊटी, बैंगलोर। ए, इस Sankhya रेखा को देखिए और इस पर अंकित स्थानों के तापमान लिखिए। बी, उपर्युक्त स्थानों में से सबसे गर्म और सबसे ठंडे स्थानों के तापमान में क्या अंतर है? सी, लाहौल स्पीति एवं श्रीनगर के तापमानों में क्या अंतर है? डी, क्या हम कह सकते हैं कि शिमला और श्रीनगर के तापमानों का योग शिमला के तापमान से कम है? क्या इन दोनों स्थानों के तापमानों का योग श्रीनगर के तापमान से भी कम है? दो, किसी प्रश्नोत्तरी में सही उत्तर के लिए धनात्मक अंक दिए जाते हैं और गलत उत्तर के लिए ऋणात्मक अंक दिए जाते हैं। यदि पाँच उत्तरोत्तर चक्रों यानी राउंड्स में जैक द्वारा प्राप्त किए गए अंक 25 माइनस पाँच माइनस दस, पंद्रह और दस थे, तो बताइए अंत में उसके अंकों का कुल योग कितना था? तीन, सोमवार को श्रीनगर का तापमान माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस था और मंगलवार को तापमान दो डिग्री सेल्सियस कम हो गया। मंगलवार को श्रीनगर का तापमान क्या था? बुधवार को तापमान चार डिग्री सेल्सियस बढ़ गया। बुधवार को तापमान कितना था?
चार, एक हवाई जहाज़ समुद्र तल से 5000 मीटर की ऊंचाई पर उड़ रहा है। एक विशिष्ट बिंदु पर यह हवाई जहाज़ समुद्र तल से 1200 मीटर नीचे तैरती हुई पनडुब्बी के ठीक ऊपर है। पनडुब्बी और हवाई जहाज़ के बीच की ऊर्ध्वाधर दूरी कितनी है? ये प्रश्न एक चित्र की मदद से दिखाया गया है। पृष्ठ पाँच। पाँच। मोहन अपने बैंक खाते में दो हज़ार रुपये जमा करता है और अगले दिन इसमें से एक हज़ार छह सौ बयालीस रुपये निकाल लेता है। यदि खाते में से निकाली गई राशि को ऋणात्मक संख्या से निरूपित किया जाता है तो खाते में जमा की गई राशि को आप कैसे निरूपित करेंगे? निकासी के पश्चात मोहन के खाते में शेष राशि ज्ञात कीजिए। छह। रीता बिंदु ए से पूर्व की ओर बिंदु बी तक 20 किलोमीटर की दूरी तय करती है। उसी सड़क के अनुदिश बिंदु बी से वह 30 किलोमीटर की दूरी पश्चिम की ओर तय करती है। यदि पूर्व की ओर तय की गई दूरी को धनात्मक Poornank से निरूपित किया जाता है तो पश्चिम की ओर तय की गई दूरी को आप कैसे निरूपित करेंगे? बिंदु ए से उसकी अंतिम स्थिति को किस Poornank से निरूपित करोगे? यहाँ एक संख्या रेखा की मदद से यह प्रश्न दिखाया गया है। संख्या रेखा पर ए और बी बिंदु अंकित हैं, साथ ही पश्चिम और पूर्व दिशाएँ दिखाई गई हैं। सात, किसी मायावी वर्ग में प्रत्येक पंक्ति, प्रत्येक स्तंभ एवं प्रत्येक विकर्ण की संख्याओं का योग समान होता है। बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग एक मायावी वर्ग है? एक, पाँच माइनस एक माइनस चार, माइनस पाँच माइनस दो सात, शून्य तीन माइनस तीन, दो, एक माइनस दस शून्य, माइनस चार माइनस तीन माइनस दो, माइनस छः चार माइनस सात। आठ, ए और बी के निम्नलिखित मानों के लिए ए घटा माइनस बी बराबर ए जमा बी का सत्यापन कीजिए। एक, ए बराबर इक्कीस, बी बराबर अठारह। दो, ए बराबर एक सौ अठारह, बी बराबर एक सौ पच्चीस। तीन, ए बराबर पिछहत्तर, बी बराबर चौरासी। चार, ए बराबर अट्ठाईस, बी बराबर ग्यारह। नौ, निम्नलिखित कथनों को सत्य बनाने के लिए बॉक्स में संकेत बड़े, छोटे अथवा बराबर का उपयोग कीजिए। ए माइनस आठ जमा माइनस चार डैश माइनस आठ घटा माइनस चार। बी माइनस तीन जमा सात घटा उन्नीस डैश पंद्रह घटा आठ जमा माइनस नौ।
सी तेईस घटा इकतालीस जमा ग्यारह डैश तेईस घटा इकतालीस घटा ग्यारह। डी उनतालीस जमा माइनस चौबीस घटा पंद्रह डैश छत्तीस जमा माइनस बावन घटा माइनस छत्तीस। ई माइनस दो सौ इकतीस जमा उनासी जमा इक्यावन डैश माइनस तीन सौ निन्यानवे जमा एक सौ उनसठ जमा इक्यासी। दस। पानी के एक तालाब में अंदर की ओर सीढ़ियाँ हैं। एक बंदर सबसे ऊपर वाली सीढ़ी यानी पहली सीढ़ी पर बैठा हुआ है। पानी नौवीं सीढ़ी पर है। एक, वह एक छलांग में तीन सीढ़ियाँ नीचे की ओर और अगली छलांग में दो सीढ़ियाँ ऊपर की ओर जाता है। कितनी छलांगों में वह पानी के स्तर तक पहुँच पाएगा? पृष्ठ छह। दो, पानी पीने के पश्चात वह वापस जाना चाहता है। इस कार्य के लिए वह एक छलांग में चार सीढ़ियाँ ऊपर की ओर और अगली छलांग में दो सीढ़ियाँ नीचे की ओर जाता है। कितनी छलांगों में वह वापस सबसे ऊपर वाली सीढ़ी पर पहुँच जाएगा? तीन, यदि नीचे की ओर पार की गई सीढ़ियों की संख्या को ऋणात्मक Poornank से निरूपित किया जाता है और ऊपर की ओर पार की गई सीढ़ियों की संख्या को धनात्मक Poornank से निरूपित किया जाता है तो निम्नलिखित को पूरा करते हुए भाग एक और दो में उसकी गति को निरूपित कीजिए। ए माइनस तीन जमा दो जमा डैश बराबर माइनस आठ, बी चार घटा दो जमा डैश बराबर आठ। ए में योग माइनस आठ आठ सीढ़ियाँ नीचे जाने को निरूपित करता है तो बी में योग आठ किसको निरूपित करेगा? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I T N C E R T New Delhi, Bharat.